दोस्तों, आज हम देखेंगे Angel one में आप Intraday में अगर ऑर्डर कोई लेके बैठे हो उसे Delivery में किस तरीके से कन्वर्ट किया जाता है। तो चलिए चलते हैं Angel one app के ऊपर और देखते हैं Intraday का पोजीशन आप कैसे कन्वर्ट कर सकते हो। जो भी पोजीशन आप Intraday में लेते हो वो सिर्फ एक दिन के लिए होता है। आप वो मार्जिन यूज़ करके एक्स्ट्रा क्वांटिटी में बाय करते हो, तो आपको अगर Delivery में वो ऑर्डर कन्वर्ट करना है, आपको लगता है कि दूसरे दिन भी मुझे ये स्टॉक होल्ड करना है और मुझे Delivery में ये स्टॉक बाय करना है, तो आपके पास उतना कैश होना ज़रूरी है। अगर आपने 100 क्वांटिटी बाय की है और आपके पास 50 क्वांटिटी बाय करने तक का ही कैश है, तो आप 50 क्वांटिटी कन्वर्ट कर दीजिएगा और 50 क्वांटिटी उस दिन आप या तो लॉस में एग्जिट कर दीजिएगा या फिर प्रॉफिट में भी आप एग्जिट कर सकते हैं। लेकिन जितना आपके पास कैश है उतनी ही आप दूसरे दिन के लिए ऑर्डर कन्वर्ट कर सकते हैं। सबसे पहले Intraday में ऑर्डर लेना ज़रूरी होता है और उसके बाद आपको डिसीजन लेता है कन्वर्ट करने का। जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं पोजीशंस में, हमने टाटा मोटर्स और ABFRL दोनों स्टॉक में Intraday की पोजीशंस बनाई है। अगर मुझे ये ऑर्डर कन्वर्ट करनी है तो सबसे सिंपल तरीका, आपको जो भी स्टॉक आपको कन्वर्ट करना है, यहाँ पे दो स्टॉक हमें दिखाई दे रहे हैं, मुझे ABFRL को कन्वर्ट करना है दूसरे दिन की Delivery के लिए, तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, स्टॉक के ऊपर क्लिक करूँगा और यहाँ पे ये जो कन्वर्ट का बटन दिखाई दे रहा है उसके ऊपर क्लिक करूँगा। जैसे ही कन्वर्ट के ऊपर आप क्लिक कर देते हो तो आपके सामने यहाँ पे प्रोडक्ट टाइप या तो Delivery आ जाता है या तो मार्जिन आ जाता है। तो आप दोनों में से कोई भी यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो। मार्जिन सिलेक्ट करते हो तो आपको मार्जिन में बाय करना होता है तो थोड़े कम पैसे लगते हैं, लेकिन थोड़े चार्जेस आपको एक्स्ट्रा लग जाते हैं। तो फिलहाल तो हम Delivery में कन्वर्ट करने के लिए देख रहे हैं, तो Delivery में हम कन्वर्ट करेंगे इसे। यहाँ पे आपको क्वांटिटी एंटर करनी होती है। जैसे मैंने कहा, अगर आप 100 क्वांटिटी बाय करके बैठे हो और आपको 100 क्वांटिटी Delivery में लेने के लिए पैसे नहीं हैं, 50 के लिए ही पैसे हैं, तो आप 50 क्वांटिटी एग्जीक्यूट कर सकते हो कन्वर्ट के लिए और 50 क्वांटिटी में आप एग्जिट कर सकते हो। मतलब आप 50 क्वांटिटी बेच दोगे और बची हुई 50 क्वांटिटी आप कन्वर्ट कर दोगे Delivery में। तो ये चीज़ आपको करनी होती है, इसकी वजह से यहाँ पे क्वांटिटी आपको एंटर करनी होती है। फिलहाल तो यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि हमारे पास एक ही क्वांटिटी है, तो हम एक ही क्वांटिटी यहाँ पे कन्वर्ट कर देंगे। तो हमने क्वांटिटी यहाँ पे एक डाल दी है और कन्वर्ट के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही कन्वर्ट के ऊपर आप क्लिक करोगे, एक बार फिर से आपको कंफर्म कन्वर्ट के लिए पूछा जाएगा और जैसे ही आप यहाँ पे कन्वर्ट कर देते हो तो ये जो आपका यहाँ पे ABFRL स्टॉक था अभी हमारा, वो Intraday से Delivery में शिफ्ट हो गया है। तो इस तरीके से आप यहाँ पे Intraday में अगर कोई पोजीशन है तो उसे Delivery में कन्वर्ट कर सकते हो। सिर्फ आपके पास उतना कैश अवेलेबल होना चाहिए। मान लो 291 रुपीज़ में हमने ये स्टॉक लिया था, मार्जिन यूज़ करके 100 क्वांटिटी इसकी बाय की थी, तो 100 क्वांटिटी के लिए अगर मुझे Delivery लेनी होगी तो 29,000 के अराउंड हमें पैसे यहाँ पे देने होंगे। लेकिन मेरे पास अगर 15,000 रुपये ही है अवेलेबल तो मैं यहाँ पे 50% क्वांटिटी ही कन्वर्ट करूँगा Delivery में। तो ये आपको यहाँ पे ध्यान रखना होगा, जितनी क्वांटिटी आप कन्वर्ट करना चाहते हो उतना कैश आपके पास होना बहुत ज़रूरी है। तो दैट्स इट फॉर नाउ दोस्तों, ये देखा आपने कि Intraday का ऑर्डर Delivery में किस तरीके से कन्वर्ट किया जाता है। बहुत ही आसान तरीका है। आई होप आपको वीडियो अच्छे से समझ में आ गया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।